हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से डाउटनट की क्लास में। तो बच्चों मैं आ चुका हूं आज आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है circles. और इस circles का पूरा का पूरा चैप्टर का अगर मैं बात करूं तो जो इसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जो सेक्टर है, सेगमेंट है, इस पर बेस्ड जितनी भी थ्योरम्स है उन सभी का जो मोस्ट मेजर पार्ट है बच्चों वो एक लेक्चर में मैं कवर करने वाला हूं बच्चों, ऑल इन वन शॉट। और पूरा का पूरा एनसीईआरटी यहां पर आपकी कवर होगी, यानी कि एनसीईआरटी के जो भी मेजर टॉपिक या कॉन्सेप्ट है वो सारे के सारे इस लेक्चर में आपको मिल जाएंगे। तो अगर आप चाह रहे हो कि पूरा का पूरा circles एक लेक्चर में कवर करना, तो ये लेक्चर आपके लिए ही मैं बना रहा हूँ, ठीक है बच्चों। तो पूरे लेक्चर को ध्यान से समझना है, यहाँ पर सभी इंपॉर्टेंट थ्योरम जो कुछ भी है सब डिस्कस करेंगे। दो लेक्चर में मैंने इस चैप्टर को डिवाइड किया, एक पार्ट में हम साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल अलग से करेंगे, उसके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा ताकि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल आप बिल्कुल डिफरेंट तरीके से आप पढ़ पाओ, ठीक है। तो पहले पार्ट में पूरा का पूरा मेजर जितनी भी सर्किल से रिलेटेड थ्योरम है ये कवर करवा दूंगा। अब इंपॉर्टेंस की बात करें, बेसिकली आपको मालूम है कि क्लास 9th में आपको सर्किल पढ़ना है, क्लास 10th में भी जाकर के आप सर्किल पढ़ते हो, तो जो बेसिक कॉन्सेप्ट यहाँ पर सीख लेते हो ना ये जगह जगह पर यूज में आते हैं। तो इसके लिए जरूरी क्या है कि आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए और वो क्लियर होते हैं 9th में, इसलिए 9th और 10th को हम बोलते हैं कि कंबाइंड इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। चलिए बच्चों तो स्टार्ट करते हैं। सारे बच्चे रेडी हैं? अगर रेडी हो तो जल्दी से एक बार क्लास को लाइक जरूर से कर दीजिएगा और कमेंट में थम्स अप का साइन लिख करके आप भेज दीजिएगा, ठीक है बच्चों। तो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर प्रोग्रेस पर अगर नजर मारे तो बच्चों चैप्टर स्टार्ट होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम के साथ में, angle subtended by a chord on a point. एक कॉर्ड सर्किल पर कोई एंगल क्रिएट करती है तो उससे हम स्टार्ट करते हैं। फिर उसके बाद परपेंडिकुलर फ्रॉम सेंटर, सेंटर से कॉर्ड पर परपेंडिकुलर, सर्कल थ्रू 3 पॉइंट्स, कोई 3 पॉइंट्स है आपके पास तो उनसे पास करने वाला सर्किल, then equal chords. तो इन सभी थ्योरम्स को हम यहाँ पर कवर कर रहे हैं। और उसके बाद बच्चों साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। आपके पूरे के पूरे जो कॉन्सेप्ट हैं इस लेक्चर में क्लियर हो जाएंगे, इस बात की गारंटी है। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा हमारे साथ। चलिए बच्चों, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो circles में आपको क्या सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पर, उस पर एक नजर मारते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर आप देखिए सर्किल है क्या। सर्किल एक सिंपल सी बात, अपने डेली लाइफ में आप वॉच को देख रहे हैं या एक व्हील को देख रहे हैं या फिर आप एक कॉइन को देख रहे हैं, यही सब सर्किल है, इनसे हम डेली लाइफ में इनसे पास करते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये बेसिकली चीजें आप ऑलरेडी अपनी लाइफ में देखते हो, तो ये सब क्या है, circles के एग्जाम्पल है, ठीक है। तो अगर सर्किल हमारे सराउंडिंग्स इतनी जगहों पर है तो उसके बारे में कुछ बेसिक टर्म्स है जो कि सर्किल के बारे में मालूम होना चाहिए। काफी सारी चीजें आपको ऑलरेडी मालूम है, रेडियस है, कॉर्ड है, उसके बारे में एक बार क्विक रिवाइज आपको करवा देता हूँ। जैसे कि बच्चों सर्किल होता क्या है कि अगर एक फिक्स पॉइंट है, अब फिक्स पॉइंट से फिक्स डिस्टेंस पर जितने भी पॉइंट्स हैं उन सभी पॉइंट्स को अगर हम ज्वाइन कर देते हैं ना इस तरीके से, तो हमारे पास एक सर्किल बन जाता है। ठीक है बच्चों, और उस फिक्स पॉइंट को हम सेंटर बोलते हैं और फिक्स डिस्टेंस को हम बेसिकली आपकी रेडियस बोलते हैं। ये सर्किल की डेफिनेशन आपने बचपन की क्लासेस में बढ़िया से 7th और 8th में पढ़ करके आए होंगे। क्लियर है? ये सर्किल की डेफिनेशन होती है। ठीक है बच्चों, इसके बाद अगर मैं बात करूं तो सर्किल क्या करता है कि प्लेन को 3 पार्ट्स में डिवाइड करता है। इस पर बेस्ड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आते हैं आपके यहाँ पर कि एक सर्किल एक प्लेन को कितने पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। तो सर्किल एक प्लेन को 3 पार्ट्स में डिवाइड करता है। एक पार्ट होता है जो कि एक्सटीरियर पार्ट है सर्किल का, दूसरा पार्ट है जो सर्किल का इंटीरियर पार्ट है, और थर्ड पार्ट सर्किल का क्या है जो सर्किल के सरकमफ्रेंस पर आपका लाई करता है, ये सर्किल का ये थर्ड पार्ट। तो एक सर्किल प्लेन को 3 पार्ट्स में आपका डिवाइड करता है। Then बच्चों अगर मैं बात करूं जो टर्म से रिलेटेड, इससे सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि सर्किल पर कोई भी दो अगर हमने पॉइंट ले लिए, बिल्कुल ध्यान से समझते चलिएगा। एक सर्किल है आपके पास और इस सर्किल पर कोई भी हमने दो पॉइंट्स आपके ले लिए, जैसे कि सपोज करिए एक पॉइंट आपने ए ले लिया और एक पॉइंट आपने बी ले लिया। तो ए और बी दोनों सर्किल पर ऑन the circle दो पॉइंट है बच्चों, इनको अगर हम ज्वाइन करते हैं तो इस लाइन सेगमेंट को हम बेसिकली क्या बोलते हैं बच्चों, इस लाइन सेगमेंट को आप कॉर्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, इसको आप कॉर्ड बोलते हैं। तो इस तरीके से ये दो पॉइंट्स को ज्वाइन कर दिया जो सर्किल और सर्किल के सरकमफ्रेंस पर लाई कर रहे हैं, तो उसको ज्वाइन करने वाला लाइन सेगमेंट कॉर्ड है। सिमिलरली एक कॉर्ड आपके पास ये हो गई और सिमिलरली एक कॉर्ड आपके पास ये हो गई। तो अगर आप ऑब्जर्व करें तो यहां से आप कॉर्ड को देखिए, इसके ऊपर की ओर बढ़ते बढ़ते ये जो कॉर्ड आपको दिख रही है ना, this is the longest chord. ठीक है बच्चों, ये सर्किल की लॉन्गेस्ट कॉर्ड होती है। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टर्म आपको मालूम होना चाहिए कि सर्किल की जो लॉन्गेस्ट कॉर्ड होती है उसको हम क्या बोलते हैं, डायामीटर बोलते हैं। तो सर्किल की सबसे बड़ी, सबसे ज्यादा लेंथ की जो कॉर्ड होगी वो बेसिकली हमारे पास क्या होता है बच्चों, उसको हम सर्किल का डायामीटर बोलते हैं। तो एक्चुअल में अगर आपसे कोई पूछे कि डायामीटर क्या है तो आप बोलोगे diameter is also a chord. Diameter circle की सबसे लंबी, सबसे बड़ी कॉर्ड होती है। ठीक है बच्चों, ये हमारे पास सर्किल का डायामीटर हो गया। ठीक है, चलिए अब सेगमेंट की बात करें तो सर्किल का सेगमेंट क्या होता है। जैसे कि एक सर्किल आपने देखा और सर्किल की एक कॉर्ड हो गई, तो सर्किल का कॉर्ड क्या करता है कि सर्किल के इंटीरियर पार्ट को दो पार्ट में डिवाइड कर सकता है। आप देख सकते हैं एक पार्ट ऊपर का ये फर्स्ट है, दूसरा ये सेकंड है। ठीक है बच्चों, तो जो ठीक है, तो अगर हम यहां पर बात करें बच्चों तो ये सर्किल का क्या हो गया हमारे पास, ठीक है, ये सर्किल का ये दो सेगमेंट हो गए। ठीक है बच्चों, तो ये वाला अगर हम सेगमेंट की बात करें तो ये वाला सेगमेंट जो कॉर्ड का छोटा वाला पार्ट है इसको हम माइनर सेगमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, इसको हम माइनर सेगमेंट बोलते हैं। ठीक है, और इसके अलावा ये वाला जितना भी पार्ट आपको दिख रहा है ये पूरा का पूरा ये सर्किल का मेजर सेगमेंट कहलाता है। क्या होता है बच्चों, मेजर सेगमेंट होता है। तो बेसिकली सेगमेंट बना कैसे, सर्किल की कॉर्ड ने क्या किया है कि सर्किल के इंटीरियर पोर्शन को दो पार्ट में डिवाइड किया।
जो बड़ा पार्ट है वो मेजर सेगमेंट होगा, जो छोटा पार्ट है उसको हम माइनर सेगमेंट बोलेंगे। क्लियर है? इसके बाद बच्चों बात करते हैं हम यहाँ पर आपका, जैसे कि एक सर्किल है और सर्किल का ये सेंटर है, ठीक है बच्चों। अगर हमने सर्किल के सरकमफ्रेंस पर कोई दो पॉइंट ले लिए, जैसे कि एक पॉइंट सपोज करो आपने ए ले लिया, एक पॉइंट आपने बी ले लिया, ठीक है बच्चों। अगर हम सर्किल के सेंटर से पॉइंट ए और बी को ज्वाइन कर दें तो OA, suppose करें सर्किल का सेंटर ए है, तो OA, OB and ये जो सर्किल की आर्क है इसको बेसिकली हम क्या बोलते हैं बच्चों, इसको हम बोलते हैं आर्क, ठीक है बच्चों, आर्क AB बोलते हैं, ठीक है। तो आर्क क्या है बच्चों, आर्क सर्किल के सरकमफ्रेंस का एक छोटा सा पार्ट है, ठीक है बच्चों। तो आर्क क्या है, आर्क सर्किल के सरकमफ्रेंस का पार्ट है। तो एक्चुअल में अगर मैं बात करूं तो सर्किल की एक आर्क और आर्क के एंड पॉइंट्स को अगर सेंटर से ज्वाइन करें तो ये जो रीजन आपको दिख रहा है ना बच्चों, इसको हम सर्किल का सेक्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, इसको हम सर्किल का सेक्टर ऑफ the circle बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, इसको हम सेक्टर ऑफ the circle बोलते हैं। तो आप बेसिकली ये जो पूरा बाहर वाला पोर्शन आपको दिख रहा है ये आपका मेजर सेक्टर होता है, और ये जो अंदर वाला पोर्शन दिख रहा है आपका माइनर सेक्टर होता है। तो इस तरीके से ये पार्ट इस रीजन को OAB, यानी कि इस रीजन को आप देख पा रहे हो ना बच्चों OAB, ये हमारे पास एक्चुअल में क्या है, इसको हम सर्किल का सेक्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, इसको हम सर्किल का सेक्टर बोलते हैं। क्लियर हो गया, सिंपल। तो बेसिक टर्म्स है, हालांकि इन सभी चीजों का यूज हम करने वाले हैं और यही नहीं 10th class में भी यूज में आता है, तो बहुत ध्यान से समझिएगा, ठीक है बच्चों। ये आपके पास सेक्टर ऑफ सर्किल हो गया। चलिए अब इसी पर बेस्ड जो आपकी एनसीईआरटी एक्सरसाइज 10.1 है उसमें कुछ आपके fill in the blanks type के क्वेश्चन है। जैसे कि पहले आपसे पूछ लिया the centre of a circle lie, अब बोला एक्सटीरियर और इंटीरियर, तो हमको मालूम है कि जो सर्किल का सेंटर होता है वो कहां पर, सर्किल के अंदर होता है, तो मतलब इंटीरियर बोलेंगे। इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, इंटीरियर हो जाएगा। सेकेंड में a point whose distance from the centre of a circle is greater than its radius, एक ऐसा पॉइंट जिसकी सर्किल के सेंटर से जो डिस्टेंस है वो उसकी रेडियस से ज्यादा है बच्चों, तो वो पॉइंट कहां पर होगा, दिमाग लगाइए। सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में अपना आंसर मुझे लिख करके बताएंगे कि अगर एक पॉइंट ऐसा है जिसकी सर्किल के सेंटर से जो डिस्टेंस है वो रेडियस से ग्रेटर है, रेडियस से बड़ी है, तो आप बताइए वो पॉइंट सर्किल पर होगा, सर्किल के बाहर होगा या सर्किल के अंदर होगा, क्या होना चाहिए। तो सिंपल सी बात, बहुत सारे बच्चों के आंसर भी आ रहे हैं। ऑब्वियस सी बात है बच्चों कि अगर आप देखिए ये हमारे पास सर्किल है, तो सर्किल या सर्किल के अंदर कोई भी पॉइंट होता तो वो रेडियस या रेडियस से कम होता, लेकिन अगर सर्किल के बाहर कोई पॉइंट है तो डेफिनेटली इस पॉइंट की डिस्टेंस रेडियस से ज्यादा होगी, तो वो पॉइंट सर्किल के एक्सटीरियर में होगा। बिल्कुल सही जवाब। तो बच्चों इसका आंसर क्या है आपका, एक्सटीरियर। नेक्स्ट में बच्चों अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, The longest chord of a circle, circle की लॉन्गेस्ट कॉर्ड क्या होती है बच्चों? हमारे पास डायामीटर होती है। I think ये सारी चीजें तो आपको अभी अभी मैंने डेफिनेशन से समझाई थी। उसके बाद an arc is a when its ends are the ends of a diameter. अगर हम एक ये बोले कि एक आर्क के एंड जो है वो सर्किल के डायामीटर के एंड है, तो ऐसा जो हमारे पास सर्किल होता है वो सेमी सर्किल होता है बच्चों। उसको हम क्या बुलाते हैं? उसको हम सेमी सर्किल बुलाते हैं। Then बच्चों नेक्स्ट में आपसे बोल रहा है कि भाई segment of a circle is the region between an arc and the आपका जो आर्क एंड the, यहां पर क्या बोल रहा है, segment of a circle is the region between an arc and chord. ठीक है बच्चों, जो आर्क और कॉर्ड के बीच का जो रीजन है ना उसको हम क्या बोलते हैं, आप सर्किल का सेगमेंट बोलते हैं। ऑब्वियस सी बात है ना कि सर्किल की एक आर्क हो गई और आर्क के और जो हमारे पास कॉर्ड है, आर्क और कॉर्ड के बीच का जो पार्ट है, है ना, इसको इसी को हम सेगमेंट बोलते हैं। तो जो सेगमेंट है वो क्या है, आर्क और कॉर्ड के बीच में आने वाला पार्ट। ठीक है बच्चों, और उसके बाद a circle divides the plane on which it lies in. एक सर्किल प्लेन को कितने पार्ट में डिवाइड कर रहा है, यहां पर हम क्या आंसर करेंगे बच्चों, यहां पर आपका आंसर हो जाएगा 3। तो एक सर्किल प्लेन को 3 पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो ये क्वेश्चन नंबर 1 था एनसीईआरटी एक्सरसाइज 10.1 से। क्लियर है बच्चों, जिसमें fill in the blanks type के क्वेश्चन थे। क्लियर समझ में आ गए, कोई दिक्कत यहां पर? Okay guys, very good. तो जरूर से आपको इस CBSE 9-10 वाले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हर क्लास की नोटिफिकेशन मेरे हर वीडियोस आप तक टाइमली आ सके। तो ये करना बिल्कुल नहीं भूलना, जल्दी से क्लास को लाइक भी कर दीजिए। चलिए, तो अब बच्चों एनसीईआरटी एक्सरसाइज 10.1 का जो दूसरा क्वेश्चन है वो क्या आपसे बोलता है कि ट्रू और फॉल्स के फॉर्म पर आपको यहाँ पर आंसर करना है। तो आप सभी भी बताइएगा कि ट्रू है या फॉल्स। स्टेटमेंट मैं पढ़ूंगा। पहला स्टेटमेंट है line segment joining the centre to any point on the circle is the radius of the circle. तो ये ट्रू है, बिल्कुल सही है ना कि सेंटर से सर्किल पर कोई भी पॉइंट उसको ज्वाइन करोगे तो रेडियस होगा, तो ये आपका कंप्लीटली ट्रू है। उसके बाद बच्चों सेकंड स्टेटमेंट पर आते हैं, a circle has only finite number of equal chords. जी नहीं, सर्किल पर इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स है और कोई भी दो पॉइंट आप उसमें से सिलेक्ट करोगे तो एक कॉर्ड बनेगी। तो ये बच्चों आपका फॉल्स है। सर्किल पर फाइनाइट नंबर ऑफ कॉर्ड्स नहीं होती, सर्किल पर इनफाइनाइट नंबर ऑफ कॉर्ड्स होती है। तो हमारा इसका आंसर क्या होगा बच्चों, फॉल्स होगा। If a circle is divided into 3 equal arc, ठीक है बच्चों, each is a major arc. ठीक है बच्चों, अगर हम सर्किल को हमने क्या कर दिया कि 3 इक्वल आर्क्स में डिवाइड कर दिया तो सब मेजर आर्क होंगी? नो बच्चों, है ना। अगर सर्किल को 3 इक्वल आर्क्स में डिवाइड किया है तो यहां पर क्या होना चाहिए बताइए आपका आंसर।
If a circle is divided into three equal arcs, each is a major arc. सबको हम मेजर बोलेंगे या माइनर? अब यहां पर सोचने वाली बात है कि सबकी सब आर्क अगर हमारे पास क्या है, इक्वल है, तो डेफिनेटली हम उनको मेजर आर्क बोलेंगे। ये आपका ट्रू है। उसके बाद बच्चों, a chord of a circle which is twice as long as its radius is a diameter of the circle. जी हाँ, जो कॉर्ड, एक ऐसी कॉर्ड जो सर्किल की रेडियस की डबल है उसको हम सर्किल का डायमीटर बोलते हैं। तो ये भी स्टेटमेंट आपका ट्रू है। उसके बाद बच्चों फिफ्थ स्टेटमेंट में आते हैं कि sector is the region between the chord, ठीक है बच्चों, एंड it's corresponding arc. नहीं बच्चों, सेक्टर की डेफिनेशन ये तो नहीं होती। सेक्टर क्या है कि दो रेडियस और एक आर्क के बीच का जो एरिया है उसको हम बोलते हैं सेक्टर। ये आपका फॉल्स हो गया बच्चों। और उसके बाद a circle is a plane figure. जी हाँ, सर्किल आपका एक प्लेन फिगर होता है, ठीक है बच्चों, तो ये आपका कंप्लीटली ट्रू है। तो इस तरीके से ये हमारे पास यहाँ पर इसके ट्रू और फॉल्स आपके कंप्लीट होते हैं। क्लियर समझ में आया? ठीक है बच्चों, तो बेसिक डेफिनेशन के बेसिस पर आपको ट्रू और फॉल्स भी एग्जाम में पूछ सकता है। तो ये तो था बच्चों जो भी हमने सर्किल के जो टूल्स हैं, जो टर्म्स है सर्किल से रिलेटेड, उनसे रिलेटेड आपकी एक्सरसाइज। अब बच्चों यहाँ पर सबसे पहली जो थ्योरम सर्किल की आती है वो थ्योरम क्या है कि भाई equal chords of a circle subtend equal angle at the centre. तो सबसे पहले बच्चों आपसे थोड़ी बात कर लेते हैं term 2 एग्जाम के बारे में। तो term 2 एग्जाम में जैसे कि आपको बता दें कि भाई इस चैप्टर से कुछ एक इंपॉर्टेंट थ्योरम्स है जिनके प्रूफ एग्जाम में आ सकते हैं, अदरवाइज जो बाकी के थ्योरम्स हैं उनके प्रूफ आपके इस बार के जो term 2 के एग्जाम है उससे डिलीटेड है कि भाई आपको केवल थ्योरम का स्टेटमेंट समझना है, ठीक है। थ्योरम का स्टेटमेंट समझने के बाद आपको उसका यूज करना है कि कैसे हम क्वेश्चंस में अप्लाई करें। तो आप लोग ज्यादा परेशान ना हो इन चीजों को लेकर के कि सर थ्योरम्स के प्रूफ नहीं हुए, क्योंकि यहां पर आपको थ्योरम को समझना है, उसके बाद उस पर बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो जैसे कि ये थ्योरम है, इसका प्रूफ आपके सिलेबस में term 2 में आ सकता है क्योंकि ये गिवन है उनके करिकुलम में। तो इसका प्रूफ बच्चों हम देखेंगे, इसका प्रूफ आपको पढ़ना है और जिसका नहीं पढ़ना है वो मैं आपको बता दूंगा। जैसे कि बच्चों इसमें क्या बोल रहा था आपसे, ध्यान से समझिएगा कि equal chords of a circle, circle के अगर हमने कोई दो इक्वल कॉर्ड्स ले लिए, subtend equal angle at the centre, circle के सेंटर पर इक्वल एंगल क्रिएट करेंगे। मतलब कि बच्चों यहां पर अगर हमको गिवन क्या है बच्चों, इस थ्योरम हमसे बोलती है कि भाई अगर AB और CD आपके पास कैसी कॉर्ड्स है, इक्वल कॉर्ड्स है, तो थ्योरम आपसे बोलती है कि भाई अगर AB और CD equal chords है, this will implies that कि भाई ये जो कॉर्ड सर्किल के सेंटर पर एंगल बनाएंगे ना, जैसे कि एंगल आपका AOB और दूसरा एंगल जैसे कि आपका COD, ठीक है बच्चों, तो AOB बोलो या DOC बोलो, ये दोनों एंगल्स क्या होंगे बच्चों आपके इक्वल होंगे। तो ये थ्योरम आपसे ये बोलती है कि equal chords of a circle subtends equal angle at the centre.
सर्किल की इक्वल कॉर्ड्स सर्किल के सेंटर पर इक्वल एंगल सबटेंड्स करते हैं। क्लियर है बच्चों? तो angle AOB equal to angle DOC हो जाएगा। क्लियर है? यहाँ पर नोट करते चलिएगा, सारे के सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं। अब अगर आपको ये चीज प्रूफ करनी है, ठीक है, कि how can we prove that कि भाई एंगल AOB आपका COD के इक्वल होगा, तो इसका प्रूफ हम बच्चों ऐसे देख सकते हैं, ध्यान समझिएगा कि एक बार ट्राइंगल आपने AOB ले लिया, ठीक है बच्चों, AOB triangle ले लिया एंड आपने दूसरा ट्राइंगल मान लो ले लिया DOC। AOB और DOC दो ट्राइंगल्स बच्चों आपने यहाँ पर ले लिए। ओके, अब अगर हम इसका प्रूफ, क्योंकि एग्जाम में आना है तो इसका प्रूफ मैं आपको करवा रहा हूं कि भाई इसको प्रूफ करने का तरीका क्या है, जो कि आपने कॉन्ग्रुएंट ऑफ ट्राइंगल्स पढ़ा है तो सेम चीज यहां पर अप्लाई हो रही है। अगर आप AOB और DOC triangle की बात करें तो आप देख सकते हो कि जो AO है वो हमारे पास DO के इक्वल है। उसके बाद बच्चों अगर हम यहाँ पर देखें जो OB है आपके पास वो OC के इक्वल है, तो जो OB है वो हमारा OC के इक्वल है, और साथ ही साथ बच्चों जो AB है हमारे पास वो आपके पास किसके इक्वल है, CD के इक्वल है। क्यों? क्योंकि आपको मालूम है AO, DO, OB, OC ये तो आपके पास सर्किल की रेडियस है, तो सर्किल की रेडियस तो इक्वल होती ही होती है, और AB equal to CD ये आपके पास क्वेश्चन में गिवन है कि सर्किल की कॉर्ड्स इक्वल कॉर्ड्स है। ठीक है बच्चों, तो यहां पर इन तीन रिलेशन से आप क्या बोल पाएंगे, सिंपल सी बात कि by SSS congruence rule, क्या बोलेंगे बच्चों, by SSS congruence rule जो ट्राइंगल बच्चों आपके पास AOB है वो आपका कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा किसके, ट्राइंगल आपके DOC के। ठीक है बच्चों, अब अगर दो ट्राइंगल्स आपको मालूम है कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो उनके करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होते हैं, तो AOB triangle का एंगल AOB और DOC triangle का एंगल DOC क्या होगा बच्चों, इक्वल होगा। लिख सकते हैं यहां पर by CPCT, corresponding part of congruence triangle से। तो CPCT से बच्चों ये आपका यहां पर प्रूफ हो गया। तो यही बेसिकली थ्योरम का प्रूफ आपके सिलेबस में भी दे रखा है इस बार कि term 2 में केवल एक थ्योरम दे रखी है कि भाई इस थ्योरम का प्रूफ आपको करना है, बाकायदा सिलेबस में लिखा हुआ है कि ये थ्योरम का प्रूफ आपको करना है, इसलिए इसके प्रूफ को अच्छे से समझ लीजिए। तो SSS congruence rule की हेल्प से बच्चों हम क्या बोल सकते हैं कि एंगल AOB और DOC ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि ट्राइंगल AOB DOC के कॉन्ग्रुएंट है और दो ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट तो corresponding part of congruence triangle से ये एंगल इक्वल। तो I hope सबको क्लियर हो गया बच्चों, सबको क्लियर है। तो ये बेसिकली बच्चों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इस पर बेस्ड क्वेश्चन भी आपके यहाँ पर पूछे जाते हैं। क्लियर है? तो इसको अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए, फिर हम बढ़ते हैं आगे पर। ठीक है, ये बेसिकली हमारा थ्योरम का प्रूफ होता है, थ्योरम नंबर 10.1। Now बच्चों अब इस थ्योरम का कन्वर्स है, कन्वर्स को प्रूफ करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, स्पेशली उसमें लिखा भी है कि थ्योरम के कन्वर्स पर बात हमें नहीं करनी, मतलब कि कन्वर्स को समझना है लेकिन कन्वर्स के कन्वर्सली प्रूफ करने की जरूरत नहीं है। तो यहां पर थ्योरम का कन्वर्स क्या होगा इसको समझते हैं कि भाई अगर सर्किल के अंदर पर दो कॉर्ड ऐसी है जो सर्किल के सेंटर पर इक्वल एंगल सबटेंड करती हैं तो वो कॉर्ड्स बच्चों क्या होंगी, आपकी इक्वल होंगी। अब आपको मैं एक छोटा सा होमवर्क दूंगा कि भाई अगर आपसे मैं बोलूं कि भाई इसको प्रूफ करना है तो इसको आप कैसे प्रूफ करोगे, क्या लॉजिक आप अप्लाई करोगे। जी हाँ बच्चों, यहां पर भी कॉन्ग्रुएंट ऑफ ट्रायंगल्स he apply होगा कि आपको दे रहा है कि भाई ये वाला एंगल इसके इक्वल है, आपको प्रूफ करना है कि भाई ए बी आपका सी डी के इक्वल होगा। तो ये चीज आपको कैसे आएगी अगर आप इसको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करते हैं। तो I think आपको ट्रायंगल्स तो बहुत अच्छे से क्लियर है ही, तो कॉन्ग्रुएंट ऑफ ट्रायंगल्स का यूज करके SAS congruence rule का यूज करके आप इसको प्रूफ भी कर सकते हैं, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप इजीली कर सकते हैं। क्लियर है बच्चों? ये हमारे पास क्या है, थ्योरम 10.1 का आपका कॉन्वर्स हो गया। ठीक है बच्चों, कि अगर कॉर्ड्स इक्वल है तो सेंटर पर जो एंगल बनेगा वो इक्वल होगा, और अगर सेंटर पर बनने वाले एंगल्स इक्वल है तो वो कॉर्ड आपकी क्या होंगी, इक्वल होंगी। चलिए बच्चों इसको नोट कर लीजिए अच्छे तरीके से। ओके हो गया गाइस, चलिए आगे पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट में एक छोटी सी क्विज करूंगा, आपको आंसर बताना है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप लोग सभी लोग अपना आंसर लिख करके बताएंगे, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में अपना आंसर सारे बच्चे लिख करके बताइएगा और ध्यान से करना है। एक ही क्वेश्चन है, अभी अभी मैंने बताया है। क्वेश्चन है बच्चों, equal of the circle subtend equal angle at the centre. क्या कौन से इक्वल पार्ट हैं जो सर्किल के सेंटर पर इक्वल एंगल क्रिएट करते हैं? Option number A segment, equal segment of the circle, या इक्वल रेडियाई, या इक्वल आर्क, या इक्वल कॉर्ड्स। तो क्या आंसर होना चाहिए बताइए, क्या आंसर आपका निकल के आना चाहिए? ऑब्वियस सी बात है, अभी भी आपने थ्योरम पढ़ी कि इक्वल कॉर्ड्स। जी हाँ बच्चों, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मतलब कि आप ये समझ के चलिए कि अगर एग्जाम्स आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पर बेस्ड होता है तो डेफिनेटली आपको ऐसी छोटे छोटे से चीजों पर बेस्ड एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन बनाए जाएंगे, ताकि आपसे ये पता चल जाए कि हाँ आपको थ्योरम की सही नॉलेज है कि नहीं। अभी चिंटू को नहीं पता होता तो चिंटू बोल देता कि सर सेगमेंट। अब कहोगे चिंटू कौन है, तो चिंटू से मिलना है तो रोज क्लास को ज्वाइन करना, ठीक है बच्चों। तो आ जाइए, समझ में आ गया, क्लियर है, कोई डाउट यहाँ पर? ओके गाइस, आगे पर मूव करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगली थ्योरम है बच्चों आपके पास थ्योरम नंबर 10.3। ये theorem one of the most important theorem में से एक है सर्किल के चैप्टर की। हालांकि सारी की सारी थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये थ्योरम ना अलग ही है। इसका मतलब कि इस पर बेस्ड ना क्वेश्चन बहुत अलग टाइप के बनते हैं और बहुत अच्छे क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं। तो ये थ्योरम आपसे क्या बोलती है, प्रूफ पर हमें नहीं जाना, सिर्फ हम बात करेंगे थ्योरम के स्टेटमेंट पर। The perpendicular from the centre of a circle to a chord. Circle के सेंटर से अगर आप उसकी कॉर्ड पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो बच्चों वो क्या करेगा, कॉर्ड बाइसेक्ट the chord, वो सर्किल की कॉर्ड को उस कॉर्ड को बाइसेक्ट कर देगा। तो ये थ्योरम आप इसको भी बहुत इजीली प्रूफ कर सकते हैं। देखिए हालांकि प्रूफ हटा दिए गए हैं, लेकिन उसके बावजूद अगर आपसे मैं बोलूं कि प्रूफ तो बड़े इंपॉर्टेंट है या प्रूफ तो बड़े सिंपल है। यहां पर भी आप देख सकते हैं कि भाई यहां पर क्वेश्चन में बोला है कि the perpendicular from the centre, circle के सेंटर से कॉर्ड AB पर आपने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। क्या ड्रॉ कर दिया? परपेंडिकुलर। अब आपको ये बताना है कि भाई अगर ये परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो ये जो AM है ना वो MB के इक्वल होगा। क्या होगा बच्चों? अगर OM, theorem बोलती कि if OM, एक सेकेंड इसको ठीक से बना देता हूं। थ्योरम आपसे बोलती है बच्चों कि if OM is perpendicular to AB, अगर OM आपके AB के परपेंडिकुलर है तो इस कंडीशन पर जो AM होगा आपका वो MB के इक्वल होगा। क्या होगा बच्चों? AM आपका MB के इक्वल, ठीक है। If OM is perpendicular to AB, अगर OM AB के परपेंडिकुलर है तो AM आपका MB के इक्वल होगा, ठीक है। अब इसको प्रूफ करना है तो कैसे करना है, छोटा सा लॉजिक समझिएगा कि भाई आप सभी ने पढ़ा है RHS congruence rule. अगर आप देखिए तो OA और OB दो हमारे क्या है, हाइपोटेनियस है। आपको आइडिया दे रहा हूं, उसको खुद से प्रूफ कर सकते हो, क्योंकि मैं नहीं करवा रहा क्योंकि एग्जाम में आना नहीं है, लेकिन आप इसको मैं आइडिया दे रहा हूं, खुद से प्रूफ भी कर सकते हैं कि भाई आपको मालूम है कि OA और OB radius है और ये 90 डिग्री एंगल है, तो बाय RHS congruence rule अगर किसी ट्राइंगल के हाइपोटेनस, जैसे कि OMA और OMB में OA और OB दोनों हाइपोटेनस है, इक्वल है, और OM equal to OM एक साइड है जो कि कॉमन साइड है, इक्वल है, तो बाय RHS congruence rule से ये दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट होंगे और कॉन्ग्रुएंट होते ही आप बोल पाओगे कि AM equal to MB होगा। क्लियर है गाइस? तो इस तरीके से आप इसको प्रूफ भी कर सकते हैं। मैं चाहूंगा कि आप लोग प्रूफ करें और मुझे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन की जो आपको प्रूफ है उसको थ्योरम का फोटो क्लिक करके आप मुझे भेजें। मैं चाहूंगा कि आप लोग फोटो क्लिक करके मुझे सेंड करें। चलिए आगे पर बच्चों मूव करते हैं। इस थ्योरम का कन्वर्स पार्ट। इस थ्योरम का कन्वर्स पार्ट बच्चों आपसे क्या बोलता है, the line drawn through the centre of a circle to bisect a chord. Circle के सेंटर से एक ऐसी लाइन ड्रॉ करो जो उसकी कॉर्ड को बाइसेक्ट कर दे। क्या कर दे? कॉर्ड को बाइसेक्ट कर दे। तो ये जो लाइन होगी ना बच्चों, ये क्या होगी? ये AB, chord AB पर परपेंडिकुलर होगी। तो ये हमारे पास थ्योरम 10.3 का कन्वर्स हो गया। क्लियर है बच्चों? 10.3 का हम कन्वर्स, इस सर्किल के सेंटर से एक ऐसी लाइन जो कॉर्ड को बाइसेक्ट कर दे, तो वो जो लाइन होगी वो कॉर्ड पर परपेंडिकुलर होगी। तो OM should be perpendicular to AB। यहां पर कंडीशन होगा बच्चों कि if AM equal to MB, अगर AM MB के इक्वल है, this will implies that कि जो OM होगा आपके पास में वो AB के परपेंडिकुलर होगा।
ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहां पर OM AB के परपेंडिकुलर था तो AM equal to MB दिखाया, यहां पर AM equal to MB है तो OM perpendicular to AB, ये इसका कन्वर्स हो गया। क्लियर है गाइस? जल्दी से बताइए, एकदम समझ में आ रहा है? परफेक्ट, बिल्कुल। तो बेसिक सी चीजें सारा का सारा एक लेक्चर में होने वाला है, ध्यान से समझते चलो, आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। आगे आओ। अब बच्चों एक क्वेश्चन है जो कि अभी हमने पढ़ा, इसी पर बेस्ड क्वेश्चन है और this is the one of the most important question. ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक है। मैं ऐसे ही क्वेश्चंस आपको करवाऊंगा जिसके चांसेस ज्यादा है कि आपके एग्जाम में आने के, और अगर नहीं भी आता तो ऐसा क्वेश्चन करने से कोई भी क्वेश्चन आएगा ना आप इजीली सॉल्व कर लोगे, ठीक है। चलिए, जैसे कि बोला है कि two circles of radii 5 centimetre and 3 centimetre, दो सर्किल है, एक की रेडियाई है 5 सेंटीमीटर और दूसरे की रेडियस है 3 सेंटीमीटर। इंटरसेक्ट एट 2 पॉइंट्स, एक दूसरे को दो अलग अलग पॉइंट पर इंटरसेक्ट करते हैं बच्चों, ठीक है। And the distance between their centres, और उनके सेंटर्स की जो बीच की डिस्टेंस है ना बच्चों वो 4 सेंटीमीटर है। तो find the length of the circle common chord, आपको कॉमन कॉर्ड की लेंथ बतानी है कि जो कॉमन कॉर्ड होगा सर्किल का वो हमें बताना है, उसकी लेंथ क्या होगी। तो I think कुछ कुछ आइडिया आ रहा है, बहुत ही सिंपल है बेटा, बहुत सिंपल। सबसे पहले तो एक सर्किल हमने बना लिया, एक सर्किल आप यहां पर एक छोटी सी चीज को ध्यान समझिएगा, आपके पास एक सर्किल की रेडियस है 5 सेंटीमीटर, दूसरे की रेडियस है 3 centimetre and the two points are on the distance between their centre is 4 centimetre. जो दोनों सर्किल है ना बच्चों, दोनों सर्किल के सेंटर के बीच की जो डिस्टेंस है वो 4 सेंटीमीटर है, ठीक है बच्चों। तो distance between their centre is 4 centimetre. अगर मैं आपसे सिंपल सी बात पूछूं, मान लो ये सर्किल का सेंटर है, मान लो एक सर्किल है और सर्किल का सेंटर मान लो आपके पास यहां पर कहीं पर O है, ठीक है, और इस सर्किल की रेडियस मान लो आपके पास कितनी है बच्चा, सर्किल की रेडियस मान लो आपके पास 5 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो अब सोचा दिमाग लगाइएगा कि अगर दो circles के रेडियस सेंटर्स के बीच की डिस्टेंस 4 सेंटीमीटर है तो डेफिनेटली दूसरा सर्किल का जो सेंटर होगा वो पहले सर्किल के अंदर ही लाई करेगा कि नहीं करेगा। छोटी सी बात ध्यान समझिएगा कि अगर हम ये बोल रहे हैं कि दो circles के रेडियस सेंटर की डिस्टेंस है 4 सेंटीमीटर और उसके अपोजिट एक सर्किल की रेडियस आपके पास 5 सेंटीमीटर है, तो मतलब क्या हुआ कि दूसरे सर्किल का जो सेंटर है ना वो पहले सर्किल के अंदर पर लाई करेगा। तो अब बच्चों मैं दूसरा सर्किल यहां पर कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर दूंगा, ठीक है। दूसरा सर्किल मान लो मैंने कुछ इस तरीके से आपका ड्रॉ कर दिया, ठीक है। देखो थोड़ा सा मैं रफ ड्रॉ करूंगा क्योंकि उतनी अच्छी मेरी ड्राइंग है नहीं, तो I think आप थोड़ा सा समझ पाएंगे कि सर मेहनत तो कर ही रहे हैं। चलो आ जाओ, तो कुछ इस तरीके से मान लो मैंने कर दिया। एक सेकेंड, इरेज क्यों हो गया भाई, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ।
ठीक है बच्चों, अब एक हम बना देते हैं यहाँ पर, आ जाइए। तो कुछ इस तरीके से बनाते हैं, यहाँ से लेकर के ऐसे, चलो कुछ इस तरीके से हमने बना दिया। ठीक है बच्चों, मान लो फील ले लो, फील है ना, ये सर्किल का सेंटर है ओ डैश। ठीक है, अब समझिएगा। ठीक है, तो ये ओ वाले सर्किल का सेंटर ये है, ओ डैश वाले सर्किल का मैंने इसके सेंटर को रेड कलर से इसको भी ओ लिख देता हूँ। ठीक है बच्चों, चलिए ओ डैश, ओके, चलिए तो कुछ इस टाइप का सर्किल होगा। ठीक है, और ये दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो ये पॉइंट कौन कौन से बेटा, ध्यान समझिएगा। ये पॉइंट आपके पास अगर देखो तो एक पॉइंट आपके पास ए है सपोज करिए, और एक पॉइंट आपके पास यहाँ पर क्या है आपका बी है, ए और बी। तो अगर मैं ए बी को ज्वाइन कर देता हूं तो डेफिनेटली आप देख सकते हैं कि जो ए बी है वो क्या है आपके पास कॉमन कॉर्ड है। ठीक है बच्चों, तो हम बोल सकते हैं AB is a common chord. ध्यान समझिएगा, AB is a common chord, AB आपकी कॉमन कॉर्ड है। ठीक है, अब एक छोटी सी बात समझिए कि ओ सर्किल का सेंटर है, और अगर सर्किल के सेंटर से, ध्यान से समझिएगा, ठीक है, सर्किल के सेंटर से अगर हम यहां पर देखें, एक चीज ध्यान समझिएगा, ए बी कॉर्ड है, तो सर्किल के सेंटर से इसको अगर हम ज्वाइन करते हैं, ठीक है बच्चों, तो आप यहां पर देख सकते हैं बेसिकली कि ये क्या होगा, ये जो होगा आप यहां पर अगर समझिए, इसको ध्यान से समझिएगा बच्चों कि बेसिकली जो सपोज करिए कोई पॉइंट OM है, ठीक है बच्चों, ये कोई पॉइंट आपके पास M है, ठीक है, तो आप यहां पर देख सकते हैं कि सर्किल के सेंटर से कॉर्ड पर आपने क्या ड्रॉ किया है, कॉर्ड पर आपने इसको ड्रॉ किया हुआ है बच्चों। तो जो OM होगा बेसिकली, है ना बच्चों, तो OM क्या होगा, AB पर परपेंडिकुलर होगा। OM क्या होगा बच्चों आपका, AB पर परपेंडिकुलर। OM क्या होगा बच्चों आपका, AB पर परपेंडिकुलर होगा। ठीक है, ठीक है, OM क्या होगा बच्चों, AB पर परपेंडिकुलर। तो OM must be perpendicular to AB, और अगर OM आपका AB पर परपेंडिकुलर है, this will implies that बच्चों जो AM होगा ना आपका, वो MB के इक्वल होगा। AM जो होगा वो आपका MB के इक्वल होगा। ये आपका थ्योरम से आ गई कि सर्किल के सेंटर से उसकी कॉर्ड को अगर हम ज्वाइन करेंगे तो उस पर क्या होगा ये, है ना, तो ये जो लाइन ज्वाइन करने वाली लाइन है ये इस पर परपेंडिकुलर होगी। ठीक है बच्चों, तो OM आपका AB पर परपेंडिकुलर होगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहां पर क्या बोल पाओगे कि जो अगर इस पर ये परपेंडिकुलर है तो जो AM होगा वो MB के इक्वल होगा। क्लियर है, AM आपका MB के इक्वल आ जाएगा। तो इस तरीके से ये चीज निकल के आती है। I think clear है, कोई डाउट तो नहीं है। चलो ओके, तो AM equal to आपका यहां पर MB हो गया। I think clear है। अब समझिएगा, अगर मैं O को A से ज्वाइन करता हूं, ठीक है, तो ये जो OA है आपके पास ये 5 सेंटीमीटर है। ठीक है बच्चों, ये क्या है आपके पास 5 सेंटीमीटर। और अगर मैं यहां पर ध्यान से समझूं कि <clears throat> हमको एक्चुअल में क्या करना है, find the length of the chord, chord AB हमको यहाँ पर फाइंड करना है, ठीक है बच्चों। तो कॉर्ड AB find करने के लिए अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, और ये जो OA है ये आपके पास कितना है, ये हमारे पास 3 सेंटीमीटर है। तो इतनी लेंथ आपके पास अगर आप ध्यान से देखिए ये हमारे पास 3 सेंटीमीटर की लेंथ है, ठीक है। इस सेंटर से ये डिस्टेंस आपके पास कितनी है, ये आपके पास 3 सेंटीमीटर है। तो अगर आप बच्चों ध्यान से समझिएगा, ठीक है, तो यहां से आप एक चीज ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि अगर ये लेंथ आपके पास 3 सेंटीमीटर, ये वाली लेंथ, ठीक है, और ये लेंथ आपके पास कितनी है, ये लेंथ आपके पास अगर आप देखो तो ये लेंथ भी आपके पास 3 सेंटीमीटर हो गई, क्लियर। ये दोनों लेंथ आपके पास, ये 3 सेंटीमीटर, ये भी 3 सेंटीमीटर। तो अब आप यहां पर देख सकते हैं कि अगर मैं AM find कर लूं तो अपने आप MB भी मिल जाएगा, ठीक है बच्चों। तो AM के लिए आप यहां पर देख सकते हैं कि जो AM होगा वो क्या होगा, OM square plus में, अगर आप ध्यान समझिए OM square और प्लस में आपके पास AM, यानी कि हम देख सकते हैं बच्चों कि जो OA का स्क्वायर होगा ना वो इक्वल टू होगा आपके पास AM square और प्लस में आपके पास OM के स्क्वायर के इक्वल होगा। क्लियर है बच्चों। OA square यानी कि जो OA है इसका जो स्क्वायर होगा वो AM के स्क्वायर और प्लस में OM के स्क्वायर के इक्वल होगा, क्योंकि पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पर अप्लाई हो जाएगी आपको। तो अगर ये लेंथ आपके पास 5 है, ठीक है, और अगर आपसे मैं ये बोलूं कि ये कॉमन कॉर्ड है, ठीक है, और इधर से अगर आप ये समझिए कि टोटल लेंथ अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्या बन रही है, टोटल लेंथ को आप यहाँ पर फील कर पाओ तो ये लेंथ आपके पास I think कुछ इस तरीके से आएगी, ठीक है। ये 5, स्टॉप करते हैं एक मिनट। तो देख लो यहाँ पर अब सिंपल सा एक और पॉइंट है कि भाई सेंटर के बीच की जो डिस्टेंस है ना वो यहाँ पर आपको यूज में आएगी, वो ये कि भाई OO dash है ना, OO dash आपके पास कितना है, 4 सेंटीमीटर। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर O से O dash की डिस्टेंस ये 4 सेंटीमीटर है तो आप बताइए O dash M कितना होगा, O dash M कितना होगा। तो O dash अगर 4 सेंटीमीटर है तो O dash M आपका 5 में से 4 माइनस कर दो तो 1 सेंटीमीटर। तो मतलब कि आप यहां पर देख सकते हैं कि ये जो लेंथ आपके पास आ रही है ये 1 सेंटीमीटर है। ये कितनी है बेटा, ये 1 सेंटीमीटर है, ठीक है। और ये आपके पास ये जो हमारे पास रेडियस है ये 3 सेंटीमीटर है, ठीक है, ये 3 है बच्चों। तो आप यहाँ पर एक ट्राइंगल ले सकते हो, वो ट्राइंगल क्या है, ट्राइंगल O dash, ठीक है, ध्यान समझिएगा, ट्राइंगल O dash MA पर, ट्राइंगल O dash MA पर। तो ट्राइंगल O dash MA पर अगर आप ध्यान से देखिए बच्चों कि जो O dash A का स्क्वायर होगा, O dash A का जो स्क्वायर होगा वो O dash M के स्क्वायर, ठीक है बच्चों, और प्लस में आपके AM के स्क्वायर के इक्वल होगा, ठीक है। तो O dash A हमारे पास कितना है, O dash A हमारे पास 3 का स्क्वायर है, ठीक है बच्चों, और O dash M हमारे पास 1 है, ठीक है, और ये हमारे पास AM का स्क्वायर आएगा।
सॉल्व कर लो यहाँ से। तो यहाँ से सॉल्व करने पर आपको क्या मिला, 3 का स्क्वायर 9 हो गया, 1 का स्क्वायर 1, तो AM square आपके पास कितना आ जाएगा। AM square की अगर हम बात करें तो ध्यान समझिएगा, AM square आपके पास आएगा 9, ये 3 हो गया, ये आपका 1 हो गया, तो 3 में से 1 आपने माइनस कर दिया तो ये बन गया आपके पास 3 स्क्वायर माइनस 1, मतलब कि AM square आपके पास 8 आ गया। क्लियर बच्चों, AM square 8, तो AM equal to आपके पास आएगा 2 स्क्वायर रूट 2 सेंटीमीटर। कितना आएगा बेटा, 2 स्क्वायर रूट 2 सेंटीमीटर आ जाएगा AM equal to. ठीक है, तो AM की लेंथ 2 स्क्वायर रूट 2 सेंटीमीटर आ गई। क्लियर है, AM की लेंथ कितनी आ गई बच्चों, AM की लेंथ हमको आ गई यहाँ पर 2 स्क्वायर रूट 2 सेंटीमीटर। अब जब AM की लेंथ आपके पास आ गई है तो यहाँ से अब आप दूसरी भी फाइंड कर सकते हो कि भाई MB क्या होगा, तो MB भी आपका अगर मैं देखूं तो 2 स्क्वायर रूट 2 सेंटीमीटर होगा, तो MB भी हो गया। और आपको मालूम है कि भाई AM equal to आपके पास MB है, तो इधर से हम बोल सकते हैं कि जो कॉमन कॉर्ड AB है ना, AB equal to क्या हो जाएगा, दोनों को ऐड कर दो तो 4 स्क्वायर रूट 2 सेंटीमीटर के इक्वल। तो कॉमन कॉर्ड AB की लेंथ आपके पास 4 स्क्वायर रूट 2 सेंटीमीटर के इक्वल आएगी। किसके इक्वल आएगी बच्चों, 4 स्क्वायर रूट 2 सेंटीमीटर। ये कॉमन कॉर्ड AB की लेंथ आ गई। ठीक है बच्चों, कॉमन कॉर्ड AB की लेंथ आपके पास 4 स्क्वायर रूट 2 सेंटीमीटर हमको यहां से निकल करके आ गई। क्लियर है, ठीक है, तो 4 स्क्वायर रूट 2 सेंटीमीटर कॉमन कॉर्ड की हमको यहां से लेंथ आ गई। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपका बन जाता है। नोट कर लीजिए बच्चों सारे लोग, ठीक है। तो find the length of the common chord, तो कॉमन कॉर्ड की लेंथ क्या आ गई बच्चों, 4 स्क्वायर रूट 2 सेंटीमीटर के यहां पर इक्विवेलेंट आ गई। ठीक है, चलिए नोट कर लीजिए, आगे समझ में पक्का क्लियर है। इस तरीके से आप यहां पर इसको सॉल्व कर सकते हैं। I hope सबको क्लियर है, कोई डाउट यहां पर? चलो, तो इधर से ये आपका सॉल्व होता है। नेक्स्ट बच्चों मूव करते हैं अपना अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास, 3 गर्ल्स रेशमा, सलमा एंड मनदीप। ठीक है बच्चों, 3 गर्ल्स है, एक है रेशमा, एक है सलमा एंड मनदीप। ठीक है, okay, Reshma, Salma and Mandeep are playing a game by standing on a circle of radius 5 centimetre. एक सर्किल पर एक सर्किल बना करके वो एक गेम खेल रही है। ठीक है बच्चों, Reshma throws a ball to Salma. Reshma क्या करती है कि एक बॉल सलमा को थ्रो करती है, सलमा मनदीप को एंड मनदीप रेशमा को। If the distance between Reshma and Salma and between Salma and Mandeep is 6 centimetre each, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस 6 सेंटीमीटर है दोनों के, तो what is the distance between Reshma and Mandeep? तो रेशमा और मनदीप के बीच की डिस्टेंस क्या होगी, ये आपको क्वेश्चन में बताना है। ठीक है बच्चों, कि रेशमा और मनदीप के बीच की डिस्टेंस क्या होगी। तो आइए बच्चों इस क्वेश्चन को हम समझते हैं। तो सबसे पहले मान लो आपके पास एक सर्किल है, सर्किल का सेंटर सपोज करिए आपके पास यहाँ पर सर्किल का सेंटर कोई ओ है।
ठीक है। अब हम मान लीजिए तीन है यहाँ पर हमारे पास, रेशमा, मान लो रेशमा की पोजीशन ये है और सलमा की पोजीशन मान लो ये है, ठीक है, और मनदीप की पोजीशन मान लो आपके पास ये है, ठीक है बच्चों। तो रेशमा, सलमा एंड मनदीप ऐसे बैठे हुए हैं। आपको दे रखा है कि रेशमा और सलमा की जो बीच की डिस्टेंस है ना बच्चों, Reshma and Salma and between Salma and Mandeep, तो ये डिस्टेंस है 6 सेंटीमीटर और सलमा से मनदीप के बीच की डिस्टेंस भी है कितनी बेटा, 6 सेंटीमीटर। ये डिस्टेंस आपके पास 6 सेंटीमीटर, मतलब कि ये दोनों कॉर्ड आपके पास इक्वल है, ठीक है बच्चों। What is the distance between Reshma and Mandeep? आपको रेशमा और मनदीप के बीच की डिस्टेंस यानी कि RM यहां पर आपको फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है बच्चों कि RM क्या होगा आपको यहां पर निकालना है कि रेशमा और मनदीप के बीच की डिस्टेंस क्या होगी, ये यहां पर आपको फाइंड करना है। आइए बच्चों अब क्वेश्चन को समझते हैं कि कैसे हम सॉल्व करेंगे, ध्यान समझिएगा। सबसे पहले मान लो ये सेंटर है, तो O से आपने M को मिला लिया, O से आपने R को मिला लिया, O से आपने S को मिला लिया, ठीक है। ये छोटा सा यहां पर आपने ज्वाइन कर दिया, O को M से, O को S से, O को R से। सेंटर क्या है हमारे पास बच्चों, मतलब कि रेडियस हमारे पास 5 मीटर है, तो OM आपका 5 है और OR भी आपके पास 5 है, ठीक है बच्चों। और ये हमारे पास आपके पास OS है, ये भी आपके पास 5 है, ठीक है बच्चों। ये 5 5 5 हमको यहाँ पर गिवन है। अब एक चीज हम यहाँ पर नोटिस करते हैं, वो क्या है ध्यान से समझिएगा। एक बार ट्राइंगल अगर आपने ले लिया, यहाँ पर ध्यान समझिएगा, एक बार ट्राइंगल ले लो आप ROS, एक ट्राइंगल ले लो आप यहाँ पर ROS, ठीक है बच्चों। मान लो ये कोई पॉइंट है, इधर से इसको ले लेते हैं, मान लो ये कोई पॉइंट आपके पास M है, ठीक है बच्चों। चलिए, जब O से S को ज्वाइन करा तो मान लो ये कोई पॉइंट आपके पास M है, तो एक बार ट्राइंगल मैंने ROS ले लिया और दूसरी बार एक ट्राइंगल हमने यहाँ पर ले लिया आपके पास MOS, दो ट्राइंगल ले लिया, ROS और MOS दो ट्राइंगल को ले लिया। अगर हम यहाँ पर देखें तो आपको मालूम है कि जो RO है वो MO के इक्वल है, RO equal to MO, ठीक है बच्चों। उसके बाद OS equal to OS दोनों में कॉमन है, OS equal to OS दोनों में कॉमन है। RS equal to MS आपके पास गिवन है, RS equal to MS ये गिवन है, क्योंकि ये दोनों तो रेडियस हो गए और ये गिवन है। उसका मतलब क्या हो गया बच्चों कि ट्राइंगल आपके पास ROS जो हो गया वो कॉन्ग्रुएंट हो गया ट्राइंगल आपके पास MOS के। तो ये तो पहला हमारा कॉन्ग्रुएंस निकल के आ गया कि ROS आपके पास MOS के कॉन्ग्रुएंट है। क्लियर है, ROS must be congruent to MOS।
ROS आपका MOS के कॉन्ग्रुएंट है। क्लियर हो गया यहाँ पर? चलिए ओके, यहां तक क्लियर है। तो अब आप समझ सकते हैं कि भाई CPCT corresponding part of congruent triangle से आप समझ सकते हैं बच्चों कि भाई जो एंगल ROS होगा, जो एंगल ROS मतलब कि ये वाला जो एंगल होगा ना बच्चों, ये वाला ध्यान समझिएगा, उसको मैं डार्क कर देता हूं ताकि अब एंगल बनाने में दिक्कत ना हो, ठीक है। चलिए, तो ये वाला जो एंगल होगा ROS वो इक्वल टू होगा एंगल MOS के, ठीक है बच्चों। ये एंगल आ जाएगा आपका इक्वल, ये दोनों एंगल इक्वल है, ठीक है। तो ROS और MOS आपके पास इक्वल एंगल्स आ गए। अब यहां से हमारे पास ये इंपॉर्टेंट टर्म आ गया। अब एक दूसरी चीज क्या हम करने वाले हैं, अब ध्यान से समझिए बच्चों कि अगर मैं ये बोलूं कि भाई अगर मैंने एक बार ट्रायंगल ले लिया ORM, एक ट्रायंगल ले लिया आपने ORM और दूसरा ट्रायंगल ले लिया आपने OM, एक सेकेंड रुक जाना, यहाँ पर पॉइंट हम M के अलावा कुछ और लेंगे क्योंकि M for Mandeep हमने ले रखा, M for Mandeep ले रखा है, तो यहाँ पर M ना लेकर के N लेना पड़ेगा। ठीक कर रहे हो, यहाँ पर M ना लेकर के N लो, ठीक है, यहाँ पर M ना लेकर के N लो, तो जहां जहां पर M दिख रहा है वहां वहां पर हम क्या करेंगे, N कर देंगे, बेटर है क्योंकि फिर वो मिक्स हो जाएंगे, है ना, तो N ले लेते हैं। क्लियर है बेटा? यहाँ पर N ले लो, तो इधर भी N ले लेंगे, इधर भी आपका N ले लेंगे और इधर भी N ले लेंगे। तो N लेकर के करो ताकि कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि M already एक ले रखा था, तो ये मनदीप फॉर M है, तो N for यहाँ पर ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्ट कोई टच कर रहा है, यहाँ पर कट कर रहा है, ठीक है बच्चों। चलिए, तो इस तरीके से यहाँ पर भी हम इसको ठीक कर देते हैं, ये भी हमारे पास क्या होगा, NOS के इक्वल होगा, ठीक है, सॉरी MOS, एक सेकेंड, M, हाँ ये सही था, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर तो ठीक है, ये तो आपके पास M के सही है, ठीक है। I think यहाँ पर कोई गड़बड़ तो हुआ नहीं है मेरे ख्याल से, हमने ट्राइंगल तो ROS लिया था और आपके पास M, I think ये तो सही था, यहाँ पर अभी तक कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, इधर पर हम ठीक है, यहाँ पर ठीक है, क्योंकि हमने ट्राइंगल तो MOS लिया, अभी N की तो बात की नहीं है। हाँ आगे पर चेंज जरूर करना है, तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, बेफिक्र रहो, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, इधर तक कोई दिक्कत नहीं आती है ना, इसके बाद प्रॉब्लम आती है, इसके बाद अब देखिएगा, अब जब मैंने ट्राइंगल ले रहा हूं यहाँ पर कौन सा, ORN, यहाँ पर M ना लेकर के अब यहाँ पर हम N लेंगे, ये ठीक है। तो यहां पर बच्चों आपने ट्राइंगल लिया ORN, ORN triangle ले लिया, दूसरा ट्राइंगल ले लिया आपने OMN को, ठीक है बच्चों, दूसरा ट्राइंगल ले लिया आपने OMN को। तो अब आप यहां पर देख पा रहे हैं कि भाई OR equal to OM है, OR equal to आपके पास OM है, और बीच का जो एंगल RON होगा वो इक्वल टू होगा एंगल आपके पास MON के, MON के। और उसके बाद जो ON equal to ON दोनों में कॉमन है, ON equal to ON दोनों में कॉमन है, तो इसका मतलब ये हुआ ये साइड एंगल साइड, तो अगेन हम बोल सकते हैं by SAS congruence rule, SAS congruence rule, यहां पर बच्चों क्या होगा, ये दोनों ट्राइंगल आपके पास क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट। तो मतलब कि ट्राइंगल आपके पास ORN जो होगा वो आपका कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्राइंगल आपके OMN के, ठीक है बच्चों। तो ORN आपका कॉन्ग्रुएंट होगा OMN के, ठीक है बच्चों। तो ट्राइंगल ORN आपका कॉन्ग्रुएंट होगा ट्राइंगल OMN के, तो ये आपने यहाँ पर इनको कॉन्ग्रुएंट लिख लिया। अब जब ये ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट है तो डेफिनेटली आप क्या बोल सकते हैं कि अगर ये ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट है तो डेफिनेटली RN आपका NM के इक्वल होगा। तो लिख सकते हैं बच्चों यहाँ पर बाई CPCT जो RN है आपके पास वो NM के इक्वल होगा, और साथ ही साथ ये वाला एंगल दोनों इक्वल होंगे, तो एंगल जो आपके पास ONR होगा, ठीक है, और जो एंगल आपके पास ONM होगा, दोनों इक्वल और 90 डिग्री। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज यहां से आ गई कि ये वाला जो एंगल होगा ये आपका 90 90 डिग्री के होंगे। क्लियर है? ये एंगल्स क्या हो जाएंगे, 90 90 डिग्री के हो जाएंगे। तो बाई CPCT ये दो इंपॉर्टेंट चीजें यहां से आपको निकल करके आ गई। अब ये चीज निकल करके आ गई तो मतलब क्या, ये एंगल 90 तो ये भी, ये भी, यानी कि ये परपेंडिकुलर है। तो हम क्या बोल पाएंगे बच्चों कि जो OS होगा वो RM के परपेंडिकुलर होगा। तो हम बोल पाएंगे कि जो OS है वो परपेंडिकुलरली RN को बाइसेक्ट करता है, OS perpendicular to RN। ठीक है बच्चों। अब देखिए, अब यहां पर आप एक छोटी सी चीज को समझिएगा कि अगर मैं एक काम करूं कि N से, ठीक है, यानी कि इस पॉइंट से आपका एक हमने ट्रायंगल ले लिया, ठीक है बच्चों। अगर मैं इस पॉइंट से यानी कि सेंटर से MS पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूं, ठीक है बच्चों, सेंटर से अगर मैं इस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूं तो इस परपेंडिकुलर की लेंथ क्या होगी, कोई बता सकता है? ठीक है, सबसे पहली बात, अगर मैं सेंटर से इस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूं, ठीक है, तो इस पहली बात हम एरिया देखते हैं यहाँ पर, एरिया, तो एरिया क्या निकल के आएगा <clears throat> हमको पहली बात यहाँ पर MN की लेंथ चाहिए कि MN की लेंथ क्या होगी, ठीक है। तो MN की लेंथ के लिए आपने क्या किया कि O से हमने MS पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ठीक है बच्चों। हमने ड्रॉ क्या किया यहाँ पर, ध्यान समझिएगा, हमने O से MS पर एक परपेंडिकुलर ऐसे खींच दिया, ये हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। क्लियर है बच्चों? ये हमने क्यों किया, इससे हमने करने का रीजन ये है कि जब हमने सेंटर से इस कॉर्ड पर ये परपेंडिकुलर आपका ड्रॉ किया तो ये क्या करेगा, ऑब्वियस है कि इस कॉर्ड को बाइसेक्ट कर देगा। ये कॉर्ड की लेंथ आपके पास कितनी आ जाएगी, 3 आ जाएगी, और ये आपको मालूम है ये आपके पास 5 है। ठीक है बच्चों, हमने क्या किया, मान लो ये OP है, ये कोई पॉइंट P है, तो हमने बच्चों OP perpendicular draw किया आपके पास किस पर, MS पर। तो OP perpendicular to MS हमने ड्रॉ किया। क्या ड्रॉ किया, OP perpendicular to MS। तो आप यहां पर बोल सकते हो कि भाई जो थ्योरम पढ़ी है कि अगर सेंटर से कॉर्ड पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो वो उसको बाइसेक्ट करता है, तो मतलब कि SP equal to PM, SP equal to PM equal to आपके पास 3 सेंटीमीटर। दोनों पूरा 6 था तो ये हमारे पास 3, ये वाला हमारे पास 3 3 हो गया। और ये आपके पास हाइपोटेनस कितना इसका 5 है, और OM आप देख पा रहे हो OM equal to 5, सब कुछ 5 मीटर है बेटा, सेंटीमीटर नहीं 5 मीटर करो उसको, ठीक है। चलिए अब देखिएगा, यानी कि अगर मैं यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करता हूं तो आप मुझे बता सकते हैं कि OP की लेंथ क्या आएगी। ठीक है, तो आप जानते हो यहाँ पर कि OM का जो स्क्वायर होगा वो OP square और प्लस में आपके PM square के इक्वल होगा। ठीक है, और ये हमारे पास कितना है, 5 का स्क्वायर है बच्चों। ठीक है, तो ये हमारे पास 5 स्क्वायर हो गया, ये हमारे पास 5 का स्क्वायर। OP हमें फाइंड करना है, ठीक है बच्चों, OP का स्क्वायर निकालना है, और PM हमारे पास 3 का स्क्वायर हो गया। तो OP square यहाँ से आएगा 25 माइनस का 9 मतलब कि 16, तो OP equal to आपके पास 4 सेंटीमीटर। तो नोट करिएगा OP equal to 4 centimetre आ गया, मतलब कि OP की लेंथ कितनी आ गई, 4 सेंटीमीटर। अब आप ध्यान से समझिएगा, यानी कि अगर मैं अब यहां पर ट्राइंगल निकालूं, area of triangle, area of triangle किसका, अगर मैं यहां पर ट्राइंगल OMS का एरिया निकालूं, एरिया ऑफ ट्राइंगल OMS, तो क्या लिख सकते हैं, अगर मैं बेस लेता हूं कुछ टाइम के लिए MS, तो बेस MS के रिस्पेक्ट में 1/2 MS into में आपके पास OP, तो कितना बनेगा 1/2 6 इंटू में आपके पास 4, तो ये आ जाएगा 12 मीटर। ठीक है बच्चों, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल OMS अगर आप यहां से निकालें OP height के रिस्पेक्ट में, तो हमारे पास कितना आता है, कितना आता है 12 मीटर स्क्वायर। कितना आएगा, 12 मीटर स्क्वायर। ठीक है, सिमिलरली बच्चों अगर आप यहां पर ध्यान से समझिएगा, सिमिलरली अगर आप बेस ले लो यहां पर किसको, अगर आप OS को बेस ले लो, ठीक है, अगर मैं बेस OS ले लूं तो बेस OS के रिस्पेक्ट में 1/2 OS base हो गया, और OS base के रिस्पेक्ट में MN आपके पास हाइट होगी, इनटू में MN height होगी। तो सिमिलरली जैसे ये एरिया हुआ उसी तरीके से ये भी एरिया होगा। अब दो ट्राइंगल कि मतलब कि ट्राइंगल अगर सेम है तो एरिया तो सेम रहेगा ही रहेगा। तो इसका मतलब है कि भाई 1/2 इंटू में OS की वैल्यू कितनी है, OS को अगर आप देखो तो 5 सेंटीमीटर 5 मीटर है, यहाँ पर 5 हो गया, MN आपने लिखे रहने दिया, इक्वल टू आपके पास कितना बन गया 12। तो बताइए बच्चों MN equal to कितना आएगा, MN equal to 24 upon में 5 मीटर। MN equal to कितना आएगा 24 अपॉन में 5। और अगर MN 24 upon में 5 है, यहां से अगर मैं RM आपसे पूछूं तो RM कितना होगा, RM equal to 2 times आपका MN होगा, मतलब कि 48 अपॉन में 5। ठीक है बच्चों, 48 अपॉन में 5 हो गया। तो इस तरीके से अगर मैं RM निकालूं 48 अपॉन में 5 तो कितना आएगा, 5 9 जा 45, यहां पर आया आपके पास 3 और 5 6 जा 30, तो 9.6 मीटर। तो बच्चों अगर आप ध्यान से देखिए तो हमारे पास क्या निकल के आ गया, RM की लेंथ, RM की लेंथ हमारे पास 9.6 मीटर निकल के आ गया। कितना आ गया बच्चों, RM की लेंथ आपके पास 9.6 मीटर निकल के आ गया। ये RM की आपकी लेंथ होगी। क्लियर है? ठीक है बच्चों, RM की लेंथ आपके पास 9.6 मीटर होगी। तो इस तरीके से ये लेंथ आपको निकल के आ जाती है। I hope clear है बच्चों, सबको बताइए समझ में आ गया? ओके, तो RM की लेंथ आपके पास 9.6 मीटर होगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और अगर क्वेश्चन लॉन्ग में पूछ लेता है तो इस टाइप से ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। ठीक है बच्चों, लॉन्ग के फॉर्म पर इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकता है। और इधर से आपने देख लिया कि यहाँ पर RM की लेंथ 9.6 मीटर निकल के आ गई। क्लियर है? सिंपल समझ में आ गया बच्चों? बहुत बढ़िया। तो ये हमारा कंप्लीट होता है। चलिए, इस तरीके से ये क्वेश्चन है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आते हैं। अब इसी से रिलेटेड कुछ और थ्योरम्स हैं, जैसे कि थ्योरम क्या है यहाँ पर कि भाई इक्वल कॉर्ड्स जो होती है ना बच्चों, equal chords of a circle are equidistant from the centre. Circle की दो इक्वल कॉर्ड अगर आप लेंगे तो सर्किल के सेंटर से उनकी डिस्टेंस इक्वल होगी। मतलब कि अगर AB question में अगर AB equal to CD given हो तो इसका मतलब ये होगा बच्चों कि जो OM होगा ना आपका, वो आपका ON के इक्वल होगा। ये मतलब इक्वल कॉर्ड सर्किल के सेंटर से इक्वल डिस्टेंस पर होती है। ये थ्योरम 10.6 थी। इसके बाद थ्योरम 10.7 इसी का कन्वर्स है कि भाई सर्किल की दो कॉर्ड्स जो सर्किल के सेंटर से इक्वल डिस्टेंस पर है, मतलब कि अगर ये बोल दे कि भाई if OM equal to ON है तो this will imply that कि भाई जो AB होगा वो आपका CD के इक्वल होगा। यानी कि सर्किल के सेंटर से इक्वल डिस्टेंस पर जो कॉर्ड है वो इक्वल लेंथ की होंगी। ये इसका कन्वर्स हो गया 10.7। इस तरीके से कन्वर्स आपके पूछ लेता है बच्चों। ठीक है, ये स्टेटमेंट बढ़िया से याद रखना है क्योंकि यही स्टेटमेंट है जो आगे पर हेल्प करते हैं हमें डेप्थ में चीजों को समझने में। ये तो कंप्लीट होता है। अब इसके बाद बच्चों One of the most important theorem आपकी आती है। ये थ्योरम आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम में से एक, ठीक है बच्चों, मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम में से एक है। ये थ्योरम आपसे क्या बोलती है कि भाई the angle subtended by an arc at the centre, एक आर्क आपके पास PQ है, तो PQ arc circle के सेंटर पर जो एंगल क्रिएट करेगी, अब इसी PQ arc के थ्रू सर्किल के सेंटर के किसी भी सर्किल पर कोई भी पॉइंट है उस पर बनने वाले एंगल का डबल होगा। मतलब कि अगर मैं बोलूं कि सर्किल की आर्क PQ circle पर किसी पॉइंट पर कोई एंगल थीटा क्रिएट करती है, तो यही आर्क PQ circle के सेंटर पर 2 थीटा एंगल बनाएगी। कितना एंगल बनाएगी बच्चों? 2 थीटा एंगल क्रिएट करेगी। और आप यहां पर ध्यान समझिएगा कि आपको ये मालूम है कि इक्वल कॉर्ड या इक्वल आर्क सर्किल के, है ना, इक्वल कॉर्ड या इक्वल आर्क सर्किल के सेंटर पर इक्वल एंगल क्रिएट करते हैं। तो इस तरीके से हमने कोई भी ले लो, मान लो यहाँ पर हमने ये कोई पॉइंट ले लिया, ठीक है बच्चों, या फिर हमने ऐसे कोई पॉइंट ले लिया, या फिर हमने ऐसे कुछ ले लिया, ये सब में ये जो एंगल है ना बच्चों, ये आपके क्या होंगे, सेम होंगे, ठीक है, क्योंकि ये एंगल तो 2 थीटा रहने वाला है, उसके रिस्पेक्ट में ये सारे के सारे एंगल आपके क्या रहने वाले बच्चों, सेम रहने वाले हैं। तो नोट कर लीजिए, the angle subtended by an arc at the centre is double the angle subtended by it at any point on the remaining part of the circle. इस सर्किल पर कोई भी पॉइंट है तो सर्किल की आर्क सर्किल के किसी पॉइंट पर जो एंगल क्रिएट कर रही है तो सेंटर पर उसका डबल एंगल क्रिएट करेगी। ये one of the most important theorem है, ठीक है। और इसी तरीके से यहां पर हम बोल सकते हैं कि angles in the same segment, यहीं से निकल के आता है कि सेम सेगमेंट पर जितने भी एंगल है, सेगमेंट बना कैसे, अगर मैं P और Q को ज्वाइन कर दूंगा तो पहले PQ एक आर्क थी, अब PQ एक सेगमेंट बन गया। तो अब आपको मालूम है कि भाई सेंटर पर जो एंगल होगा वो इसका डबल होगा, तो ये थीटा तो ये 2 थीटा, तो अगर ये 2 थीटा तो ये भी थीटा। तो अब इस तरीके के कितने भी एंगल बना ले तो सेम सेगमेंट पर बनने वाले एंगल्स जो होते हैं वो आपके क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो ये बेसिकली बच्चों आपके पास थ्योरम नंबर 10.9 थी। तो इस तरीके से सारी की सारी थ्योरम आपकी ये जो इंपॉर्टेंट है ना, ये सब की सब कंप्लीट होती है और यही थ्योरम पर बेस्ड आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी आपको मिलेंगे, ठीक है बच्चों। तो अब एक काम करते हैं, जल्दी से एक क्विज करते हैं, ठीक है, और उसके बाद जो नेक्स्ट क्लास में बताना है वो मैं बता दूंगा कि क्या पढ़ाने वाला हूं। तो पहले एक क्विज कर लेते हैं बच्चों। तो कमेंट बॉक्स में आंसर लिख करके बताइएगा कि क्वेश्चन है कि AD is a diameter of a circle and AB is a chord, ठीक है, AD एक डायमीटर है, AB chord है। If AD equal to 34 centimetre, AB equal to 30 centimetre, the distance of AB from the centre of the circle, AB की सर्किल के सेंटर से जो डिस्टेंस होगी वो क्या होगी आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से करेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करके मतलब कि मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है, ठीक है बच्चों। तुरंत आपको क्वेश्चन पढ़ना है, तुरंत आपको आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए।
डायामीटर आपके पास दे रखा है, डायामीटर की लेंथ कितनी है 34 सेंटीमीटर, और AB एक कॉर्ड है जिसकी लेंथ आपके पास 30 सेंटीमीटर है। अब आपको बताना है कि कॉर्ड AB की सर्किल के सेंटर से क्या डिस्टेंस होगी, ये बतानी है। बहुत सिंपल है बच्चों, एक सिंपल तरीके से आप समझ सकते हो इस क्वेश्चन को। देखो आंसर कर रहा हो, देखना यहाँ पर साथ में कि भाई अगर मैं बोलूं कि सर्किल का सेंटर है, ये सर्किल की कॉर्ड है, ठीक है। अगर डायामीटर आपके पास कितना है 34 सेंटीमीटर, कितना, तो रेडियस कितनी होगी 17 और 17, और कॉर्ड की लेंथ अगर 30 है तो अगर हम इसके परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखें ये 15 होगा या 15। तो आपको यहाँ पर क्या फाइंड करना है, आपको मान लो ये फाइंड करना है, ए मान लो ये आपके पास ओ है, ये आपके पास एम है। तो बेसिकली अगर मैं 17 के स्क्वायर में से 15 का स्क्वायर माइनस कर दूं तो हमारे पास OM का स्क्वायर आ जाएगा। तो 289 माइनस में आपका 225, तो 15 का स्क्वायर क्या होता है 225 होता है, तो माइनस करो 9 में से 5 4 आया, 8 में से 2 आपने सब्ट्रैक्ट किया तो 6, 64 आ गया। क्लियर है? तो 64 यानी कि ये जो लेंथ आएगी आपके पास 8 सेंटीमीटर, कितनी आएगी 8 सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। क्लियर है बच्चों? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। ओके, और नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको मालूम है कि OA equal to 5 centimetre. अगला क्वेश्चन है बच्चों, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। क्वेश्चन है बच्चों अगला कि if OA equal to 5 centimetre है और AB equal to आपके पास 8 सेंटीमीटर है and OD is perpendicular to AB, अगर OD आपका AB के परपेंडिकुलर है तो बताइए बच्चों CD क्या होगा। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आप आंसर लिख करके बताइए। ठीक है बच्चों, सारी की सारी लेंथ दे दी है, OA दे दिया है, AB दे दिया है, OD दे दिया है कि परपेंडिकुलर है AB के, तो आपको CD की लेंथ बतानी है, ये CD बताना है। चलो बच्चों जल्दी से सॉल्व करो, सॉल्व करके आंसर बताइए क्या आएगा। सॉल्व करो बच्चों, जल्दी से सॉल्व करके आंसर बताइए क्या निकल के आएगा। हो गया, बहुत सिंपल है बच्चों, आइए डिस्कस करते हैं। सबसे पहली बात आपको ये मालूम है कि AB कितना 8 सेंटीमीटर, तो इतना पार्ट 4, इतना पार्ट 4। तो आप बताइए अगर ये इस पर परपेंडिकुलर है तो जो OC का स्क्वायर होगा वो क्या होगा, 5 के स्क्वायर माइनस के 4 के स्क्वायर मतलब कि 25 माइनस का 16 मतलब कि 9। तो OC equal to आपके पास कितना आएगा 3 सेंटीमीटर। तो ये लेंथ आपके पास कितनी है 3 सेंटीमीटर। ठीक है, अब ये रेडियस अगर 5 है तो ये भी 5 होगी, तो हमारे पास CD equal to क्या आएगा 5 माइनस में 3 मतलब कि 2 सेंटीमीटर। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। क्लियर है बच्चों, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। तो इस तरीके से एक क्विज आपकी कंप्लीट होती है। I hope सबको बढ़िया समझ में आया। चलिए तो कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे एक्टिवली पार्टिसिपेट करो और बढ़िया तरीके से आंसर लेकर के बताया करो। चलिए भाई, तो एक क्विज कंप्लीट होती है और नेक्स्ट क्लास में बच्चों हम पढ़ेंगे आपका इस ही लेक्चर का दूसरा पार्ट जो कि है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। क्या है बच्चों?
Cyclic quadrilateral. तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के बारे में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में, और तब तक के लिए good bye to all of you.